तो हांजी पिछले वीडियो में हमने देशी दारू को बनते हुए दिखाया था इस पर आप सभी का काफी अच्छा प्यार मिला तो इसलिए मैंने सोचा कि आप सभी को विस्की के बारे में भी बताना चाहिए कि आखिर भारत में सबसे ज़्यादा बिखने वाले रोयल इस्टेग विस्की फैक्टरी में कैसे बनाई जाती है दोस्तो साथ आपको ये नहीं पता होगा कि इस विस्की को वनाने के लिए गेहू, मक्का और जोव जैसे पोश्टिक अनाजों का इस्तमाल किया जाता है जिस अनाज से आदुनिया भर में लाखों लोगों का पेट भरता है, आखिर उस अनाज में ऐसा क्या मिलाए जाता है जिसे पीते ही वैक्ति को नसा चड़ने लगती है साथी साथ इसके वज़ा से लाखों लोगों की मौत हो जाती है दोस्तो 1995 में इस्टेबलिस हुई इस विस्की का आज इंडिया में केवल चार ही मैनिफेक्टरिंग प्लांट है कुलकत्ता, मुंबई, दमन और गुडगाव दोस्तो अगर बात हो रही है विस्की की तो चलिए इसके त्यास के बारे में भी जान लेते हैं कि आखिर इसकी उत्पती सबसे पहले कहा हुई थी दोस्तो आपको बता दें कुछ लोगों ने इसकी अविस्कार का सिर्या चैनिज मौंकों को दिया है जो इन अनाजों को सड़ा कर इस लिक्विड को तैयार करते थे लेकिन वे लोग इसका इस्तमाल दमाव के लिए करते थे और जब ये लिक्विड स्कॉट लेंड पहुँचा तो वहां के लोग इसे नसे के रूप में इस्तमाल करने लगे तो आईए दोस्तो आप सभी को ले कर चलते हैं विस्की बनाने वाले फैक्टरी में और दिखाते हैं कि इन अनाजों की मदद से विस्की कैसे बनाई जाती है दोस्तो सबसे पहले खेतों से अनाजों को काट कर इकठा कर लिया जाता है और फिर इने ट्रॉकों की मदद से लोड करके विस्की बनाने वाले फैक्टरी के अंदर लाय जाता है और फिर यहीं से स्टार्ट होता है विसकी बनाने का पहला इस्टेप सबसे पहले इन अनाजों को पाणी में डाल कर 12 घंटों के लिए ऐसे ही छोड़ दिया जाता है फिर 12 घंटे बाद इन्हें डेन करके एक बार फिर से 14 घंटे के लिए दूसरे पानी में रखा जाता है करिब 14 घंटे बाद इन्हें पानी से बाहर निकाल कर सुखाय जाता है जिसके लिए इन भीगे हुए अनाजों को एक कमरे के अंदर कुछ इस परकार फैला कर कुछ दिनों के लिए ऐसे ही छोड़ दिया जाता है ताकि अनाज जल्द से जल्द सुख जाए करिब एक हफ्ते सुखने के बाद इसका माल्टिंग प्रुसेस किया जाता है जिसमें विस्की को एक संदार इसमोकी फ्लेवर दिया जाता है माल्टिंग प्रुसेस के लिए इन अनाजों में धुवा लगाय जाता है जिसके लिए सबसे पहले एक भट्टी में आग जलाय जाता है और फिर भट्टी से निकलने वाला धुवा इन अनाजों में भेजा जाता है और यह अनाज इन धुवों को अब्जर्ब करती जाती है जिसके वज़े से रोयलिष्टेक विस्की में एक संदार इस मोकी फलेवर आ जाता है अगर आपने कभी इस विस्की को टेस्ट किया है तो आपको यह सवाद जरूर रिया होगा और फिर दो से तीन दिनों बाद इन अनाज के क्वालिटी को टेस्ट किया जाता है टेस्ट में पास होने के बाद इसकी फॉर्मेंटिंग किया जाता है अगर सिधे सब्दों में कहे तो इसको सड़ाया जाता है सड़ाने के बाद ही इसमें से अलकोहल प्राप्ध होता है लेकिन इससे पहले इसकी grinding किया जाता है जिसके लिए इन अनाजो को conveyer belt की मदब से grinder machine में भेजा जाता है और यह मसीन इन अनाजो को ग्राइंड करके बारिक कर देती है अब इसे फर्मेंटिंग प्रुसेस के लिए ग्राइंड किये हुए अनाजो को एक बड़े से कंटेनर में डाल दिया जाता है साथ ही इसमें इस्ट का पानी भी मिला जाता है जो कि इन अनाजों की सड़ने की प्रिक्रिया को और भी तेज कर देती है इन अनाजों को सड़ाने के लिए दो दिनों तक ऐसे ही एक ही कंटेनर में रखा जाता है और यह अनाज सड़ने के बाद इतनी तेज बदबू करती है कि आप वहां बिना नाक बंद किये खड़ा नहीं रह सकते लेकिन दोस्तो इन अनाजों से सड़ने के बाद ही अलकोहल प्राप्त होता है लगबग दो दिनों बाद जब अनाज से बदबू आने लगती है तब कंटेनर में लगे पाइप की मदद से अनाज से निकले हुए अलकोहल को बाहर कर लिया जाता है दोस्तो यह जानकर आपको अशरे होगा कि इस अलकोहल को कंटेनर में भर कर लगबग तीन सालों तक ऐसे ही रखा जाता है जी हाँ दोस्तो रोयलिष्टेग एक स्कोच विस्की है यानि कि जिस विस्की को कम सी कम तीन सालों तक श्टोर करने के बाद मार्केट में भेजा जाता है उसे स्कोच विस्की कहा जाता है सिंपल विस्की को ऐसे ही बीना श्टोर किये बनने के तुरंत बाद ही मार्केट में भिकने के लिए भेज दिया जाता है लगबग तीन सालों बात रोयलिष्टिक विस्की को कुछी इस परकार पैक किया जाता है तो कुछी इस परकार हर एक बिमारी में काम आने वाली इस दवा को बनाया जाता है दोस्तो आपके हैं एक वोटल विस्की का प्राइस कितना है कमेंट में जरूर बताएं ऐसे में जब दारू की बात हो रही है तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर फैक्टरी में सिगरेट को किस परकार पनाया जाता है दोस्तों आपको बता दें दारू की तरह ही इसकी भी शुरुआत खेतों से ही किया जाता है सबसे पहले खेतों में सिगरेट में भरे जाने वाले तंबाकू को तैयार किया जाता है जिसके लिए तंबाकू के छोटे-छोटे पौधे को नर्सरी में तैयार किया जाता है और इसे नर्सरी में अच्छे से देख बाल भी किया जाता है जब यह तंबाकू के पौधे थोड़े बड़े हो जाते हैं तब इसे नर्सरी से लाकर खेतों में कुछ इस परकार लगा दिया जाता है और जब यह बड़े हो जाते हैं तब बारी आती है इन्हें हार्वेश्टिंग करने की यानि की इन्हें तोड़ने की तो कुछ इस परकार वर्कर्स तंबाकू के परतेक पत्तों को हाथों से तोड़ कर इने कंटेनर में लोड करते जाते हैं और फिर इन पत्तों को आगे की प्रोसेस के लिए फैक्टरी में भेज दिया जाता है जहांपर सबसे पहले इन पत्तों को सुखाया जाता है जिसके लिए वर्कर्स तंबाकू के पत्तों को कुछ इस परकार बात कर लगवा एक सालों के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं और जब यह पत्ते पूरी तरह से सूख कर ब्राउन हो जाता है तब इसकी सौर्टिंग किया जाता है यानि कि अच्छे क्वालिटी के तंबाको को चाड़ कर अलग कर लिया जाता है जिससे बनने वाला सिग्रेट अच्छे क्वालिटी का हो और अब इस तंबाको की grinding किया जाता है जिसके लिए इन तंबाको को conveyor belt की मदद से grinder machine में भेजा जाता है और यह machine तंबाको को छोटे छोटे टुकडों में बदल देती है तो अब cigarette में भरा जाने वाला तंबाको पूरी तरह से बन कर तयार हो चुका है जिसके बाद cigarette के filter को तयार किया जाता है आपको बता दें cigarette के पीछे जो filter होता है उसे cellulose acetate से तयार किया जाता है जिसको machine की मदद से रोल कर दिया जाता है अब इसके बाद कागच की रोल को तयार किया जाता है सांथ ही यह मसीन कागच के रोल को आगे भेजती रहती है जिसे यह मसीन कागच के रोल में एक तरफ से फिल्टर और दूसरी तरफ से तंबाको को भरती जाती है तो फाइनली अब सिग्रेट बन कर तयार हो चुका है जिसे पैक करके मार्केट में बिगने के लिए भेज दिया जाता है तो चलिए अब जान लेते हैं कि फैक्टरी में गुटका कैसे बनाया जाता है दोस्तो हरे घरों में एक सक्स ऐसा जरूरी मिल जाएगा जो गुटका तो जरूरी खाता होगा आपको जान कर यह आश्चर होगा कि भारत में हर रोज 160 कुर रुपे का केवल गुटका खाकर ही थुक दिया जाता है तो गुटका बनाने के लिए सबसे जरूरी होता है सुपारी का जिसके पेड कुछ नारियल के पेड की तरह ही दिखते हैं और इन्हीं पेडों में सुपारी का फल भी लगता है ये फल एक साथ गुच्छे में फलते हैं जो कि बिल्कुल खजूर की तरह ही दिखते हैं जब ये फल पक कर पीले हो जाते हैं तो कुछ इस परकार इसकी हर्वेस्टिंग की जाती है तोड़े हुए सुपारी के गुच्छे को एक जगा एक कठा किया जाता है जिसे बार में पीट पीट कर गुच्छे से परतिक सुपारी को अलग कर लिया जाता है और फिर इस सुपारी को कुछ दिनों तक धूप में सुखाय जाता है जब यह सुपारी अच्छी तरह से सूख जाती है तो इस सुपारी के उपर से एके करके छिलके को हटाया जाता है इस काम को काफी सावधानी से किया जाता है क्यूंकि थोड़ी सी लप्रवाई से भी हाथ कट सकती है और फिर इस सुपारी को भट्टी में डाल कर कथे के साथ गर्म किया जाता है साथ ही इस सुपारी में अलग-अलग फलेवर और इसे ताजा बनाये रखने के लिए पैराफीन भी मिलाये जाता है दोस्तों ये वही पैराफीन है जिसका इस्तमाल मुम्बत्ती बनाने में भी किया जाता है अब आप खूदी सोचिए कि कमपनियां आपको क्या खिला रही है वैसे इन कमपनियों में भी कोई गलती नहीं है क्योंकि कम्पनियां तो पहले ही बता देती हैं कि गुटके से कैंसर होता है अब इसके बाद इसे भठी से निकाल कर धूप में फैला कर कुछ जिनों तक ऐसे ही सुखाय जाता है और जब सुपारी अच्छी तरह से सूख जाता है तो इसके छोटे छोटे टुकडे किये जाते हैं जिसके बाद इसमें चूना और तंबाकू को मिलाय जाता है दोस्तों मैंने पीछे ही आपको बता दिया है कि फैक्टरी में तंबाकू कैसे बनाय जाता है अब इसके बाद इस गुटके को अलग-अलग पैकेट में भर कर पैक कर लिया जाता है और फिर इसे मार्केट में बिखने के लिए भीज दिया जाता है दोस्तो कमेंट में जरूर बताएं कि आप देली कितने पैकेट गुटका, सिगरेट और कितने पैक दारू पी लेते हैं दोस्तो इस वीडियो को बनाने में काफी मेहनत लगा है इस मेहनत के लिए इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेसन को भी ओन कर दे और कमेंट में या भी बताएं कि अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए दोस्तो यदि आप जानना चाहते हैं कि देसी दारू कैसे बनता है तो लिफ्ट वाले वीडियो को पले करके देख सकते हैं मिलते हैं जल्दे किसी ओटॉपिक के साथ अगले वीडियो में